हेलो एवरीवन, बच्चों के लिए आज सुबह मैंने आलू के पराठे दही के साथ बनाए थे। तो उनका पेट जब स्कूल से आए तो काफ़ी भरा हुआ था और उन्होंने साफ-साफ मना कर दिया कि हमें खाना नहीं खाना है, यानी उन्हें रोटी नहीं खानी। फिर मैंने सोचा बच्चे रोटी नहीं खाएंगे यानी फिर मेरा भी लंच रह जाएगा, तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो रही थी। फिर मैंने कहा चलो मुझे अब पूरा खाना नहीं बनाना पड़ेगा, तो मैं इस आटे का क्या करूं। फिर मैंने सोचा चलो इसके हम यहाँ इंस्टेंट नूडल बनाते हैं और फिर इसके हम बिल्कुल चाउमीन की तरीके से बनाकर खाएंगे। तो यहाँ पर मैंने घर पर ही ये नूडल बनाकर उसे चाउमीन की तरीके से फ्राई किया। तो ये जो आटा रखा था ये बहुत गीला लग रहा था। फिर मैंने सोचा कि शायद बन जाएगा इतने गीले से, तो मैं ट्राई कर रही थी। तो मैंने इसमें ऑयल लगा दिया, क्योंकि हम अगर फ्रेश आटा लगाते तो उसमें ऑयल, नमक और कुछ चीज़ें ज़रूर ऐड करते। और ये पराठे का आटा था तो ये ऑलरेडी इसी वजह से सॉफ्ट था। तो फिर थोड़ी देर के लिए मैं भूल भी गई थी कि इसमें ऑलरेडी नमक है। फिर मैंने उस नमक को हटा दिया, फिर थोड़ा बहुत था तो उससे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा। तो यहाँ पर देखिए मैंने कुछ इसे रोटी की तरह बेल लिया और बिल्कुल पतला पतला मैंने इसे बेल लिया है रोटी की तरह। और ये इतना सॉफ्ट आटा लगा था कि ये थोड़ा मैंने हाथ से फिर ऐसे ही पलट दिया एक दो बार, और ये देखिए इतनी बड़ी रोटी बन गई। फिर मैंने यहाँ पर वो इसके लिए पानी भी गर्म करने रख दिया, जिससे हमारे जो noodles हैं वो जल्दी झटपट तैयार हो जाएं। तो देखिए मैंने कुछ इन्हें इस तरीके से बहुत ही पतला यानी कि थिन साइज में मैंने इन्हें कट करना चाहा। तो ये कट तो रहे थे आसानी से, और देखिए पर ये चिपक रहे थे और मुझे लगा कि सारी मेहनत बर्बाद हो जाएगी। फिर मैंने सोचा कि थोड़ी सी मेहनत और करनी पड़ेगी। फिर मैंने इसमें सूखा आटा मिलाकर और इसे थोड़ा सा आटे को टाइट किया, जिससे क्या है कि हमारी जो noodles हैं वो ईज़िली कट हो जाएं। तो देखिए मैंने फिर इसे आटे को टाइट कर लिया और मैं इसे फिर से रोटी की तरह बेल कर फिर से मैं इसे लंबा लंबा पतला पतला इसे कट करूँगी। बिल्कुल से नूडल की शेप दें। अगर आपके पास पिज़्ज़ा कटर है तो उसकी सहायता से इसके जो noodles बनेंगे वो बहुत ही पतले बनेंगे और ईज़िली आप काट सकेंगे। तो यहाँ तो मैं नाइफ़ का यूज़ कर रही हूँ इन्हें कट करने के लिए, और इस तरीके से मैं यहाँ पर बहुत पतले noodles रेडी कर लूँगी। तो इसी प्रकार से मैंने चारों रोटियों के noodles तैयार कर लिए हैं। तो मैंने इन्हें इकट्ठा यानी कि एक साथ इन्हें बॉईल नहीं किया, तो मैंने इन्हें दो-दो चपाती के noodles यानी कि इन रोटियों के noodles बॉईल किए, फिर उन्हें मैंने एक तरफ निकाल लिया। तो पानी देखिए अब हल्का गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़े से एक चम्मच के अराउंड यहाँ पर ऑयल डाल दूँगी, जिससे noodles आपस में चपके चिपके नहीं। तो अब देखिए मैंने इस तरीके से मिला दिया। अब ये एक भी नूडल आपस में चिपकेंगे नहीं। एक एक करके मैंने अब सारे noodles डाल दिए हैं। इन्हें दो से पाँच मिनट के अंतराल में हमें इन्हें बॉईल करना है, यानी कि इससे ज़्यादा टाइम नहीं देना, दो से तीन मिनट काफ़ी है इन्हें बॉईल करने के लिए। और देखिए ये कुछ इस तरीके से बॉईल होकर निकल आए हैं और हमारे noodles साइज़ में भी थोड़े से मोटे हो गए हैं। तो ये बिल्कुल परफेक्टली अब यहाँ पर बॉईल हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे फ्राई करने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने कुछ कैप्सिकम ले ली है और कुछ कैबेज, इन्हें फ़ाइन चॉप कर लिया है। यहाँ पर अब मैंने एक अनियन ले लिया है, तो इसे भी मैंने फ़ाइन चॉप कर लिया है। तो इसी तरीके से आप अपनी मनपसंद कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं और इस तरीके से हेल्दी होममेड आप noodles बनाकर खा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इन्हें इस तरीके से चॉप कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है, तो नॉन स्टिक कढ़ाई ले रही हूँ मैं, आप चाहें तो किसी भी तरीके की कढ़ाई ले सकते हैं। तो मैंने इसलिए लिया है कि ये आपस में चिपकते नहीं हैं, वैसे तो लोहे की कढ़ाई सबसे बेस्ट होती है। अब मैंने नॉन स्टिक कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है। तो थोड़े से ऑयल की क्वांटिटी हमने यहाँ पर ज़्यादा रखी है, जिससे हमारे noodles एक एक रहें, बिल्कुल मैगी की तरह जैसे हम मार्केट के noodles होते हैं उस तरीके से। तो हमें यहाँ पर सभी वेजेस को डाल दूँगी और हाई फ्लेम पर इन्हें एक से दो मिनट अच्छे से पकाऊँगी, जिससे ये हल्के से सॉफ्ट हों और थोड़े से क्रंची भी रहें। देखिए अब ये इस तरीके से हो गए हैं। इन्हें लगातार चलाते चलाते तो ये इस तरीके से और सारी हमारे जो अनियंस के स्लाइस हैं वो एकदम से अलग-अलग हो जाएंगे। और फिर इसके बाद हम इसमें हल्का सा नमक डाल देंगे। तो अब यहाँ पर मैं दो से तीन हरी मिर्च इसमें कट करके डाल रही हूँ, जो कि हरी से लाल हो चुकी हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, मैं तो इन्हें तब भी यूज़ कर लेती हूँ। और अब देखिए मैंने इन्हें चलाने के बाद अब इसमें मैं सॉल्ट डाल दूँगी और फिर इसके बाद हम इसमें सोया सॉस ऐड करेंगे और साथ ही यहाँ पर मैं ग्रीन चिली सॉस ऐड कर रही हूँ। तो सब कुछ मैंने अपने तरीके से लिया है। आप इन जब भी इस तरीके का noodles बनाएं तो इनकी क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रखें, कम या ज़्यादा जितना आपको पसंद हो। तो नमक यहाँ पर मैंने थोड़ा ही लिया है क्योंकि ऑलरेडी हमारा आटा नमकीन है। तो अब देखिए इन सब की क्वांटिटी मैंने मिला दी है। तो सोया सॉस जो है मैंने वन से टू टेबल स्पून के अराउंड यूज़ किया है और चिली सॉस भी टू टेबल स्पून के अराउंड ही यूज़ किया है। सभी को अच्छे से चला देंगे। फिर हम इसे नूडल को धीमी आंच पर डालकर अच्छे से चलाना है। अगर आप कोई और मसाले इसमें ऐड करना चाहते हैं तो इसमें कर सकते हैं। तो यहाँ तो मैं इसके अलावा कोई भी मसाला ऐड नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मुझे ये ऐसे ही काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और मेरे बच्चे भी इसे ईज़िली खा सकते हैं। ये noodles जैसे ही मैंने बनाकर और उनके पास लेकर गई तो मेरे बच्चे देखकर कहने लगे, मम्मा आपने आज ये क्या बनाया है, कुछ यमी यमी सा लग रहा है। तो मैंने पहले उनसे कहा कि पहले इसे टेस्ट करो, फिर बताओ कि ये यमी है या नहीं। तो उन्होंने एक बाइट जैसे ही ली तो कह रहे, मम्मा ये तो बहुत ही ज़्यादा यमी है। तो मैंने कहा, आपने कहा था ना आपको आज रोटी नहीं खाना है, तो ठीक है, फिर मैंने रोटी नहीं बनाई, पर मैंने आपके लिए इस तरीके का नूडल बना दिया। फिर मैंने उन्हें बाद में बताया कि मैंने उसी गेहूँ के आटे से ये आपका झटपट बनने वाला noodles तैयार कर दिया। तो उन्हें बहुत अच्छा लगा। सच बताएँ तो हम लोगों ने इसे बहुत अच्छे से एंजॉय किया। बच्चों ने तो इसके ऊपर केचप डालकर एंजॉय किया और मैंने इसके ऊपर काली मिर्च का पाउडर स्प्रिंकल करके इसका आनंद उठाया। तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएँ। कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।